नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है। आज लोन अप्रूवल एनालिसिस डिस्कस करेंगे जनवरी 2024 का। तो एज़ यूजुअल की डिस्क्लेमर है मेरा कि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, केस डिस्कस कर रहा हूँ, इनका रियलिटी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो ये hypothetical केसेस हैं जस्ट आपकी नॉलेज पर्पज़ के लिए। तो प्रेजेंट मैं ऐसे करूँगा एज इफ़ कि आपको लगेगा कि ये केस एक्चुअली में देखे गए हैं। तो आज के दो, जो दो केस मैं आपसे डिस्कस करूँगा, ये एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के केस हैं। तो पर्पस आज के केसेस का थोड़ा यूनिक है। इन केसेस में आपको ये देखने को मिलेगा कि अपेरेंटली कोई इसमें रिजेक्शन का रीज़न नहीं है, केस केस क्लीन है। तो बात समझने की ये है कि इस केस को स्ट्रक्चर कैसे किया गया और इस केस को किस बेसिस पे किस तरह से अप्रूव किया गया, किस तरह से डिस्कशन करके कस्टमर से अप्रूव किया गया और किस रीजंस की वजह से। तो वो ज़्यादा समझना ज़रूरी है। हर बार ऐसा नहीं होता कि केस रिजेक्टेबल हो और रिजेक्टेबल केस को कैसे अप्रूव किया, सिर्फ वही मैं इन वीडियोस में डिस्कस करूँ। जो केस करने वाला भी है पर उसको किया कैसे, तो वो भी आपके लिए जानना आपकी नॉलेज एनहेंसमेंट के लिए, आपकी प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट केस के साथ। तो फर्स्ट केस जो था वो रिन्यूअल कम एनहेंसमेंट का केस था। तो एग्जिस्टिंग कस्टमर ही है हमारे पास, तो तीन चार साल से उसका अकाउंट हमारे पास चल रहा था और बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री अकाउंट हमारे पास चल रहा था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। तो जो क्लाइंट का बिजनेस था वो क्लाइंट बिजनेस करता था मफलर्स का, कैप्स का, स्कार्फ, ग्लव्स, सॉक्स, यानी विंटर की जो एक्सेसरीज होती हैं उन विंटर की एक्सेसरीज को बनाने का काम करता था। तो उसकी जो हमारे पास लिमिट चल रही थी वो 80 लाख रुपए की लिमिट चल रही थी, एग्जिस्टिंग ओडी लिमिट 80 लाख की। जो फाइल हमारे पास आई थी तो उसमें बोला गया था कि इसको 80 लाख से बढ़ा के 1 करोड़ करना है, यानी 20 लाख रुपए यहाँ पे बढ़ाने हैं। और क्लाइंट को बिल्डिंग टर्म लोन चाहिए बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन के लिए 3 करोड़ रुपए का, 3 करोड़ रुपए का बिल्डिंग टर्म लोन चाहिए, ये रिक्वेस्ट आई थी हमारे पास। तो टोटल 3 करोड़ प्लस 1 करोड़ यानी 4 करोड़ रुपए का लोन क्लाइंट को चाहिए, राइट। जो हमारे पास एग्जिस्टिंग चल रहा था खाली 80 लाख रुपए, उस 80 लाख रुपए के लिए क्लाइंट ने अपनी रेजी कम फैक्ट्री की प्रॉपर्टी हमें मॉर्गेज की हुई थी। चार फ्लोर्स थे, 3 फ्लोर्स में फैक्ट्री रन हो रही थी और जो सबसे ऊपर टॉप फ्लोर था वहाँ पे उसका रेजिडेंस था। तो उसकी 81 लाख रुपीस की ही वैल्यू थी खाली, और उस 81 लाख रुपीस की वैल्यू से हमने 80 लाख रुपीस 100% वैल्यू पे ऑलमोस्ट पैसा दिया हुआ था, राइट। और इस फैक्ट्री के अलावा 3-4 फैक्ट्रियां उसकी रेंट पे भी चल रही थी। 3-4 फैक्ट्रियों पे उसने जो अपना काम चलाया हुआ था वो रेंट पे चलाया हुआ था, तो वो अलग थी, ठीक है। तो कर इसी बिजनेस में रहा था उसको भी। तो इस प्रॉपर्टी के अलावा हमें एडिशनल प्रॉपर्टी ये नए बिल्डिंग टर्म लोन के लिए एक लैंड प्रपोज की जा रही थी जिसके ऊपर ये बिल्डिंग बनानी थी। तो वो लैंड की वैल्यू, खाली लैंड की वैल्यू 2 करोड़ 70 लाख रुपए की आ रही थी। और ऑब्वियसली उसके ऊपर जो बिल्डिंग वो बनाएगा लैंड के ऊपर, अभी तो खाली वेकेंट लैंड है, इसके ऊपर जब बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करेगा हमारा पैसा यूज करके, तो वो बिल्डिंग की वैल्यू जब इस वैल्यू में ऐड होगी, प्लस होगी, तो ऑब्वियसली इसकी वैल्यू 3 करोड़ से ऊपर क्रॉस कर जाएगी।
करेक्ट। तो ये हमारे पास प्रपोजल था। तो अब हमने इस प्रपोजल में आपको एक जो बैंक स्टेटमेंट थी क्लाइंट की, बैंक स्टेटमेंट बिल्कुल ओके थी, सिबिल्स बिल्कुल ओके थे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। क्लाइंट की interest coverage ratio, debt service coverage ratio बिल्कुल ओके है। फाइनेंशियल्स मैं आपको दिखा देता हूँ ब्रीफ। ये थे दो दोनों सालों के ऑडिटेड, इसलिए ए ए लिखा है। ये हैं 2024 और 2025 के प्रोजेक्टेड रिजल्ट्स। तो सेल्स 4.4 करोड़, 4.90 करोड़, 6 करोड़ की बन रही है 24 में, और 2025 में साढ़े सात करोड़ की सेल्स उसकी निकल के आ रही थी। तो उसकी 80 लाख रुपए की लिमिट है। अगर हम टर्नओवर मेथड भी लगाएं 20% वाला, तो 6 करोड़ की प्रपोज्ड प्रोजेक्शन के हिसाब से तो 6 करोड़ का 20% 1 करोड़ 20 लाख रुपए बनता है। तो वो हमारी लिमिट 1 करोड़ की तो टर्नओवर मेथड के हिसाब से आराम से जस्टिफाई होती है, करेक्ट। तो ये तो बात ओके हो गई। अब आ गई बिल्डिंग टर्म लोन की बात कि उसको ये बिल्डिंग टर्म लोन 3 करोड़ रुपए वाला चाहिए क्यों था। तो क्लाइंट कह रहा था कि देखिए, जो मैं रेजिकम फैक्ट्री प्रॉपर्टी में एग्जिस्टिंग में ऑपरेट कर रहा हूँ, सबसे पहले तो आपको मैं बता दूँ, जब विजिट किया तो ये पाया गया कि ये जो प्रॉपर्टी है बहुत ही एक टाइट एरिया में, टाइट गली में पड़ती है। तो वहाँ पे मतलब कोई ट्रक वगैरह भी नहीं आ सकता। वहाँ पे जो वो नहीं होता टाटा का छोटा हाथी, उस तरह के कमर्शियल गाड़ियाँ ही आके गुड्स को उठा सकती हैं और ड्रॉप कर सकती हैं, तो बड़ा ट्रक वगैरह कोई आ नहीं सकता। फर्दर वो ये जो 3-4 फैक्ट्रियाँ रेंट पे लेके चला रहा था, इन 3-4 फैक्ट्रियों का वो अराउंड 1.5 से 2 लाख रुपए महीना रेंट पे कर रहा था, इनका रेंट पे कर रहा था। तो क्लाइंट ने सोचा कि क्यों ना मैं एक अपनी अलग लैंड जो मैंने खरीद रखी है ऑलरेडी, ये लैंड उसने ऑलरेडी खरीद रखी थी, तो जो लैंड खरीदी हुई है वो बड़ी बड़ी लैंड है, 1-2 एकड़ में लैंड थी। तो उस लैंड के ऊपर मैं अपनी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करके ये जो सारा अपना यहाँ की फैक्ट्री है और ये जो सारी यहाँ की फैक्ट्रीज है, ये एक ही जगह पे शिफ्ट करके एक ही जगह पे सेटअप क्रिएट कर दूँ अपना सारा का सारा, और यहाँ से मेरी 1.5-2 लाख रुपए की रेंटल इनकम भी सेव, रेंटल का खर्चा भी सेव हो जाएगा, और प्लस मुझे जो ईएमआई का बर्डन पड़ेगा वो ईएमआई का बर्डन मैं एग्जिस्टिंग बिजनेस से ही मैनेज कर लूँगा, तो मेरे को ईजी हो जाएगा ऑपरेट करना एक ही जगह से। तो इस वजह से उसने नए लैंड के ऊपर बिल्डिंग टर्म लोन को हमें प्रपोज किया था, करेक्ट। तो अब उसका जो एबिडा मार्जिन था, एबिडा मार्जिन 5.1 परसेंट, फोर पॉइंट नाइन परसेंट, मतलब बिल्कुल बराबर सही चल रहा है, 5.2 परसेंट। और यहाँ पे उसने 25 में हमें प्रोजेक्ट किया कि भाई मेरा एबिडा मार्जिन बहुत अप जाएगा, मेरा रेंट का खर्चा भी सेव होगा और मैं जो प्रोडक्ट बेचूंगा वो थोड़ा हायर मार्जिन पे बेचना स्टार्ट करूंगा, तो आप मेरे 2025 में पकड़ के चलो कि मैं ज़्यादा एबिडा मार्जिन पे काम करूंगा। इंटरेस्ट का खर्चा सिर्फ 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, क्योंकि वो लिमिट ही बहुत कम यूज़ करता था। और 2024 में 8 लाख रुपए का इंटरेस्ट का खर्चा प्रोजेक्ट किया, 2025 में हमने प्रोजेक्ट किया 23 लाख का इंटरेस्ट का खर्चा, क्योंकि उसके एडिशनल लोन की वजह से।
तो अब जब मैं क्लाइंट से विजिट करने गया तो क्लाइंट से हमने बातचीत शुरू की। बातचीत शुरू होने के बाद क्लाइंट ने हमें अपना सारा प्रोजेक्ट समझाया। अब आप ध्यान से समझिएगा। तो जब प्रोजेक्ट उसने समझाया तो मैंने क्लाइंट से डिस्कस किया कि सर आप तीन करोड़ रुपए का बिल्डिंग टर्म लोन डिमांड कर रहे हो, ये तो लोन अमाउंट है कि जो बैंक देगा, तो 25 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन तो आपको भी डालना पड़ेगा, 25 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन तो आपको भी डालना पड़ेगा अपना प्रमोटर कॉन्ट्रीब्यूशन। तो उसके हिसाब से आपकी बिल्डिंग के ऊपर टोटल जो इन्वेस्टमेंट है वो होगी इसके हिसाब से आप तीन करोड़ डिवाइड बाय पचहत्तर परसेंट कर लीजिए, तो आपकी चार करोड़ रुपए की टोटल इन्वेस्टमेंट है पक्के की। चार करोड़ रुपए की टोटल इन्वेस्टमेंट, जिसमें से एक करोड़ रुपए आप डालेंगे और तीन करोड़ रुपए बैंक देगा अपना लोन, पचहत्तर परसेंट बैंक देगा अपना लोन। तो मैंने सर से पूछा कि सर पहली बात आप ये बताइए कि जो ये चार करोड़ रुपए हैं तो क्या आपका चार करोड़ रुपए का बिल्डिंग का खर्चा होना है? देखिए आप देखिए समझने की बात है कि अगर क्लाइंट को खुद को ही मतलब इन चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, उससे प्रॉपरली डिस्कस नहीं किया गया था क्योंकि एक डीएसए का केस था तो कोई डिस्कस नहीं किया गया था, तो बस फाइल डलवा दी गई थी कि बस लोन ले लीजिए आप जितना ज़्यादा हो सके। तो मैंने प्रॉपरली डिस्कस किया क्लाइंट से, तो मैं बोला कि सर चार करोड़ रुपए आपने पक्के के इन्वेस्ट करने, मतलब पक्के के इन्वेस्टमेंट कोई इतनी किताबों में दिखाता नहीं है, तो मतलब मैंने सर को बोला कि सर चार करोड़ रुपए के आपको बिल लेने पड़ेंगे, बिल कंस्ट्रक्शन के बिल लेने पड़ेंगे चार करोड़ रुपए के। तो क्लाइंट ने बोला कि मेरी कंस्ट्रक्शन होनी तो है सर चार करोड़ रुपए की, पर सर कहता मैं चार करोड़ रुपए के तो बिल अरेंज कर नहीं सकता, कहता मैं इतनी पक्के में तो कंस्ट्रक्शन दिखाऊँगा नहीं। मैंने फिर सर को बोला कि सर अगर आप पक्के में इतनी कंस्ट्रक्शन नहीं दिखाओगे तो फिर मैं इतना बिल्डिंग टर्म लोन आपको कैसे दे दूँगा? बिल्डिंग टर्म लोन के लिए तो आपको पक्के में सारी कंस्ट्रक्शन दिखानी पड़ेगी। और साथ ही साथ क्योंकि मैं बिल्डिंग टर्म लोन आपकी फर्म को दे रहा हूँ तो ये सारी की सारी बिल्डिंग जो है वो आपकी फर्म के फिक्स एसेट्स में रिपोर्ट होनी चाहिए। उस पर क्लाइंट ने एग्री कर दिया कि भाई जो ये बिल्डिंग है वो बुक्स में ही आएगी, ये बुक्स से बाहर नहीं जाएगी, सारे बिल्स जो हैं वो मैं फर्म के नाम पे ही कटवाऊँगा। ऑल्दो मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूँ कि क्लाइंट को इस चीज़ के बारे में भी किसी ने नहीं बताया था कि जो बिल सारे कटवाने हैं वो फर्म के नाम पे कटवाने हैं बिल, क्योंकि जो लैंड थी, जो ये लैंड है, ये लैंड खाली इंडिविजुअल नाम पे थी, फर्म के नाम पे नहीं थी ये लैंड। तो बिल्डिंग के बिल्स जो हैं वो फर्म के नाम पे कटवाने हैं, ये भी हमने जाके उसको क्लाइंट को एजुकेट किया और क्लाइंट को बताया और क्लाइंट समझ के क्लाइंट ने एग्री भी किया। तो बात आ गई कि सर चार करोड़ के बिल अरेंज करोगे तो चार करोड़ के बिल कहता मैं अरेंज नहीं कर पाऊँगा। दूसरी बात, मैंने सर को बोला कि सर ये तीन करोड़ का बिल्डिंग टर्म लोन है, हम वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट में हैं और हम बिल्डिंग टर्म लोन जो है वो सेवन ईयर्स से ज़्यादा टेन्योर के करते नहीं है, सात साल से ज़्यादा का टेन्योर का करते नहीं है। और अगर आपका तीन करोड़ का बिल्डिंग टर्म लोन है तो सात साल के हिसाब से अगर नौ साढ़े नौ परसेंट भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो आपकी तो E M I amount per month बहुत बड़ी बन जाएगी। तो अगर हम ज़रा कैलकुलेट करके देखें, आप ये दस सेकेंड होल्ड कीजिए, मैं अभी ई एम आई कैलकुलेटर पे देखता हूँ।
ईएमआई कैलकुलेटर पे हम देखते हैं कि जो अगर तीन करोड़ का बिल्डिंग टर्म लोन है, तीन करोड़ का बिल्डिंग टर्म लोन साढ़े नौ परसेंट रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पे सेवन ईयर्स के लिए जो ईएमआई फिगर बनती है, वो बनती है चार लाख नब्बे हज़ार रुपये की। चार लाख नब्बे हज़ार रुपये की ईएमआई बनती है पर मंथ तीन करोड़ के लोन पे। तो मैंने सर को पूछा कि सर क्या आप चार लाख नब्बे हज़ार रुपये की ईएमआई देने के लिए ओके हो? उसको बंदे को ये चीज़ का किसी को ने गाइड ही नहीं किया था। कहता यार, कहता ये बिल्डिंग टर्म लोन तो दस साल के लिए नहीं होता। मैंने कहा नहीं सर सॉरी दस साल के लिए हम बिल्डिंग टर्म लोन नहीं करते हैं, सेवन ईयर्स के लिए ही होता है बिल्डिंग टर्म लोन। वो जो आप दस दस साल या बारह साल का टेन्योर की बात कर रहे हो वो लैप लोन होता है, वो हम नहीं करते लैप लोन। तो यहाँ पे आपको सिर्फ सेवन ईयर्स का ही मिलेगा। तो क्लाइंट ने बोला कि यार सेवन ईयर्स के हिसाब से तो अगर चार लाख नब्बे हज़ार की ईएमआई है तो चार लाख नब्बे हज़ार की ईएमआई तो मैं पे नहीं कर सकता। दूसरा देखो हिंड्रेंस आ गया। पहली बात तो उसने बोला कि मैं इतने ज़्यादा पक्के के बिल अरेंज नहीं कर सकता चार करोड़ के। फिर दूसरा उसने बोला कि चार लाख नब्बे हज़ार की ईएमआई तो पर मंथ पे करना मेरे लिए ज़्यादा हो जाएगा। उसने बोला कि सर देखो डेढ़ से दो लाख रुपए तो मैं पर मंथ रेंट दे रहा हूँ, डेढ़ से दो लाख रुपए पर मंथ मैं रेंट दे रहा हूँ, ये बिल्डिंग बनाने से मेरा ये रेंट का खर्चा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो लाख रुपए पर मंथ मेरे बच गए और प्लस मैं लाख सवा लाख रुपए और दे सकता हूँ, लाख डेढ़ लाख रुपए और दे सकता हूँ, तो तीन साढ़े तीन लाख रुपए के करीब का मैं मंथली ईएमआई का बर्डन पिक कर सकता हूँ। चार लाख नब्बे हज़ार तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हो जाएगा ईएमआई बर्डन, राइट। तो अब ईएमआई बर्डन भी वो उठाने को तैयार नहीं था। तो फिर हमने उसका कैलकुलेशन करके उसको बताया कि सर आपका रेंट सेविंग के हिसाब से, आपका ईएमआई के हिसाब से, हमारा जो बिल्डिंग टर्म लोन अगर आपको दो करोड़ रुपए का देते हैं तो दो करोड़ रुपए का कॉम्बिनेशन आपके लिए ठीक रहेगा। फिर क्या होगा कि आपको 2.67 करोड़ रुपीस के बिल अरेंज करने पड़ेंगे, जिसमें से दो करोड़ रुपए का हम बिल्डिंग टर्म लोन देंगे और सतासठ लाख रुपए की आपको कैपिटल डालनी पड़ेगी। अच्छा, दूसरी बात ये भी थी, एक करोड़ की कैपिटल भी उसको डालनी पड़ेगी, इसके बारे में भी उसको नॉलेज नहीं थी। ये भी हमने उसको विजिट पे ही बताया कि सर एक करोड़ रुपया आपको एज अ कैपिटल खुद डालना पड़ेगा बुक्स ऑफ अकाउंट में, क्योंकि आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट में इतने ज्यादा भी प्रॉफिट नहीं है कि वो आपकी कैपिटल को जस्टिफाई कर दे कि जो एक करोड़ रुपए आपको बिल्डिंग के लिए चाहिए, ठीक है। तो एक करोड़ रुपए आपको खुद से डालना पड़ेगा। वो बोला कि एक करोड़ रुपया तो मेरे पास है ही नहीं डालने के लिए, एक करोड़ रुपए मैं पक्के पक्के का कहाँ से डालूँगा। तो फिर वो कहता मेरे को पास तो पचास साठ लाख रुपए ही है, पचास साठ लाख रुपए ही है डालने के लिए, मेरे पास तो ज़्यादा है ही नहीं अमाउंट। तो फिर देखिए तीन फैक्टर्स हो गए। फर्स्ट फैक्टर कि मैं इतने पक्के के बिल अरेंज नहीं कर सकता चार करोड़ की वैल्यू के। दूसरा कि मैं इतनी ईएमआई पे ही नहीं कर सकता। तीसरा मैं इतनी पक्के की कैपिटल अरेंज कर नहीं सकता। तो फिर आप खुद ही सोचिए ना कि क्लाइंट को एजुकेट क्या किया गया, क्लाइंट को समझाया क्या गया। तो मतलब वो फ़ाइल डाली गई तो क्लाइंट को ये सिर्फ़ लुभाने के लिए डाली गई कि भाई आप लोन ज़्यादा से ज़्यादा लो और हम D S as a D S A ज़्यादा से ज़्यादा कमीशन कमा ले। तो एज अ डीएसए अगर हम डीएसए क्या बोलूँ, अगर हम एज अ फाइनेंशियल कंसल्टेंट किसी क्लाइंट के साथ डील कर रहे हैं, अब बैंक के बाहर की बात कर रहा हूँ, तो हमें क्लाइंट को प्रॉपरली गाइड करना चाहिए रेदर देन कि उनको हवा में बस छोड़ दो कि आप ये कर लो वो कर लो। प्रॉपरली उनको उनका फाइनेंशियल समझ के, उनकी बिज़नेस की रिक्वायरमेंट समझ के प्रॉपरली गाइड करना चाहिए उनको। तो अब इस पे उसका कॉम्बिनेशन फिट हो गया। 2.67 करोड़ के कहता मैं बिल अरेंज कर लूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पचास साठ लाख रुपए की कैपिटल मैं डाल सकता हूँ, कहता मेरे पास सेविंग में इतना बैलेंस पड़ा है तो मैं डाल सकता हूँ, मेरे पास कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दो करोड़ रुपए का आप टर्म लोन दोगे मेरे को अगर सेवन ईयर्स के लिए, तो सेवन ईयर्स के लिए दोगे तो मेरी ईएमआई भी एक डिसेंट लेवल पे आ जाएगी, तो उसमें भी मेरे को दिक्कत नहीं है। तो अल्टीमेटली हमने इसको बिल्डिंग टर्म लोन फिर दो करोड़ रुपए का अप्रूव किया। तो मेरा मोटिव ये था आपको वीडियो के थ्रू ये बताने का, इस केस स्टडी के थ्रू, कि देखिए हमें क्लाइंट को अकेला ये नहीं देखना होता कि वहाँ पे जाके क्वेश्चन पूछ रहे हैं, वहाँ पे जाके बस कह लो कि क्वेश्चन आंसर राउंड शुरू कर देना है और बस वापस आ जाना है। हमारा मोटिव ये होता है कि खास तौर पे एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के केस में कि क्योंकि वो एग्जिस्टिंग कस्टमर है तो हम एज अ फाइनेंशियल कंसल्टेंट भी उसको गाइड करने की कोशिश करें, वहाँ पे समझाने की कोशिश करें कि सर आपके बिजनेस के लिए क्या सही है क्या गलत, आप हमसे भी डिस्कस कीजिए, क्योंकि हम उनके फाइनेंशियल्स को बेटर समझते हैं। कई बार तो क्लाइंट के क्लाइंट से भी ज़्यादा हमें बेटर फाइनेंशियल्स की नॉलेज होती है। अभी मैं प्रैक्टिकली बताता हूँ, ये तो चलो मैं hypothetical केस डिस्कस कर रहा हूँ। अभी जैसे परसों आ, हम विजिट पे गए थे केस की, तो वो केस था अराउंड बीस बाईस करोड़ रुपए का केस। आने वाली वीडियोस में मैं डिस्कस करूंगा केस। तो बीस बाईस करोड़ रुपए का केस था। तो उस क्लाइंट को अपनी बिजनेस की बुक्स के बारे में जीरो नॉलेज थी, जीरो नॉलेज। वो एक ही चीज़ पे अड़ा हुआ था कि मेरे को जो एनहेंसमेंट चाहिए वो वर्किंग कैपिटल टर्म लोन की शेप में एनहेंसमेंट चाहिए, जबकि उसकी D S C R one से भी नीचे है। तो हमने उसको बैठ के मत्था मार मार के समझाया कि सर आपको ईएमआई का बर्डन हैंडल नहीं कर पाओगे आप, तो कृपया करके आपको जो एनहेंसमेंट चाहिए वो आप प्लीज सीसी लिमिट में एनहेंसमेंट लीजिए। ये डब्ल्यू सी टी एल की कहानी जिसने भी आपके दिमाग में डाली है आप प्लीज उसको बाहर निकालिए, ठीक है। तो हमें उस तरीके से गाइड करना होता है। तो देखिए यहाँ पे डेप्रिसिएशन पंद्रह लाख पंद्रह लाख थी, यहाँ पे तेरह लाख, और यहाँ पे डेप्रिसिएशन बढ़ा दी क्योंकि हमने बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन का इंपैक्ट 2025 में डाला कि बिल्डिंग अभी तो बनेगी, तैयार होगी, डेप्रिसिएशन का इंपैक्ट 2025 में डाला। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का परसेंटेज point eight nine, one point four one, one point four three यहाँ पे ड्रॉप हो गया क्योंकि इंटरेस्ट का बर्डन बहुत बढ़ गया और डेप्रिसिएशन का बर्डन बहुत बढ़ गया, जिस वजह से प्रॉफिट का परसेंटेज बहुत लोअर साइड पे चला गया। तो विच इज़ फाइन, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
ए टी एन डब्ल्यू उसकी जो कैपिटल थी अठहत्तर लाख रुपए, एक पॉइंट एक करोड़ रुपए, यहाँ पे कैपिटल उसकी बढ़ गई एक पॉइंट आठ करोड़ से, क्योंकि ये जो सतासठ लाख रुपए उसके बिल्डिंग टर्म लोन के थे, जो उसने एज अ कैपिटल डालने थे, वो हमने उसको कैपिटल में ऐड किया, प्लस कुछ प्रॉफिट्स को रिटेन किया, तो उसकी कैपिटल को इस लेवल पे पहुंचाया। लीवरेज लीवरेज रेशियो जो उसकी बहुत ज़्यादा दिख रही थी, सिक्स एक्स की, फोर पॉइंट फोर एक्स की, उसको हमने थोड़ा सा कंट्रोल में लेके आए, थ्री पॉइंट फोर एक्स पे लेके आए, लेस देन फोर लेवल पे लेके आए। करंट रेशियो उसकी बॉर्डर लाइन थी, ठीक थी। डेटर डेज उसके पहले तो बहुत ज़्यादा थे 129 डेज, तो अभी कंट्रोल में आ गए थे 55 54 पे। और जो क्रेडिटर डेज थे वो 300 दिन के ऊपर जो घूम रहे थे वो 250 दिन के ऊपर आए थे। खैर इनका जो ये आ, काम होता है ना, ये आउट ऑफ बुक्स बहुत ज़्यादा होता है इन लोगों का काम, तो ये एंट्रियाँ पड़ी रहती हैं इनकी रजिस्टर करने वाली। तो सिमिलरली स्टॉक स्टॉक तो आप उसके जब जगह पे फैक्ट्री पे जाके देखो तो स्टॉक वहाँ पे दिखता भी था बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब ये हो गया बिल्डिंग टर्म लोन का डिस्कशन। अब बात आती है ओडी लिमिट की, कि अब ओडी लिमिट का क्या करें। ओडी लिमिट में तो 20 लाख की एनहेंसमेंट तो बनती है, एलिजिबिलिटी तो बनती है, तो ओडी लिमिट की एनहेंसमेंट को हमने मना कर दिया। ओडी लिमिट की एनहेंसमेंट को हमने मना कर दिया, हालाँकि क्लाइंट को नहीं बोला उसकी विजिट पे, बाहर निकलने के बाद हमने मना कर दिया। हमने बोला कि भाई देखिए, ये जो आप प्रॉपर्टी दे रहे हो ये खाली एक लैंड की प्रॉपर्टी है, ये लैंड की प्रॉपर्टी है 2.7 करोड़ की आप लैंड बता रहे हो, ठीक है। आप बोल रहे हो कि इसके ऊपर देखिए बाय बुक बात करते हैं, क्लाइंट बोल रहा है कि 4-5 करोड़ की बिल्डिंग बनेगी, हम तो क्या प्रेजेंट कर रहे हैं, हम तो यही प्रेजेंट कर रहे हैं कि 2.67 करोड़ की बिल्डिंग बनेगी। तो हमने बोला कि लैंड है तो 2.67 करोड़ की आप बता रहे हो कि इसके ऊपर बिल्डिंग बनेगी, ठीक है। तो 2.7 प्लस 2.7 ही हो गया ऑलमोस्ट, तो ये five point five point four crore rupees की वैल्यू बनती है। तो एक बात आप खुद समझाइए, जो भी आप लोग सुन रहे हो, जिसमें से भी आप लोग जो एग्जिस्टिंग किसी बैंक में काम कर रहे हो, आप ये बताओ कि जितना बिल्डिंग पे खर्चा होता है, जितना बिल्डिंग पे खर्चा होता है, जो फाइनल वैल्यूएशंस हमारे पास आती हैं अल्टीमेटली किसी बोरोवर की, तो क्या उतनी ही बिल्डिंग वैल्यू वो दिखाते हैं वैल्यूअर? वैल्यूअर हमेशा बिल्डिंग की वैल्यू गिरा देते हैं, पता नहीं क्यों। एक्चुअल में क्लाइंट का चाहे दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट खर्चा हुआ वो बिल्डिंग बनाने में, पर वैल्यूअर आपको हज़ार बारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट ही खर्चा डालेगा, ठीक है। तो वैल्यूअर्स की वैल्यूएशन हमेशा कम होती है, तो इसीलिए कभी भी किसी भी केस को करते टाइम टाइम इस चीज़ का कंफर्ट ना लें कि दो ढाई करोड़ की बिल्डिंग बन जाएगी, ढाई करोड़ की बिल्डिंग बन जाएगी और ढाई करोड़ की वैल्यू बढ़ जाएगी, ढाई करोड़ की वैल्यू बढ़ जाएगी। कभी भी ढाई करोड़ से अमाउंट नहीं बढ़ती है बिल्डिंग फाइनल वैल्यूएशन में। वैल्यूएशन में हमेशा अमाउंट कम अमाउंट से बढ़ती है। तो अगर हम कंजर्वेटिवली भी लगाएं कि अगर 2.7 करोड़ की बिल्डिंग का खर्चा पक्के में करेगा तो हमारा जो वैल्यूअर है वो उसकी 50% वैल्यू लगाएगा, यानी 1.3 करोड़। तो 2.7 करोड़, 2.7 करोड़ लैंड वैल्यू, तो लोअर साइड पे मानते हैं कि 1.3 करोड़ बिल्डिंग वैल्यू वैल्यूअर हमारी फाइनल वैल्यूएशन में लगाएगा कंप्लीशन के बाद, तो ये हमारा बनता है 4 करोड़ की प्रॉपर्टी वैल्यू।
तो ये जो चार करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी वैल्यू है ना तो मैंने उनको बोला कि भाई ये चार करोड़ की प्रॉपर्टी वैल्यू तो इस बिल्डिंग टर्म लोन के लिए प्राइमरी कोलेट्रल है। ये बिल्डिंग टर्म लोन जो हम दो करोड़ रुपए का दे रहे हैं, इसके लिए ये जो लैंड एंड बिल्डिंग है, ये प्राइमरी कोलेट्रल है और इसकी वैल्यू को मैं ओडी लिमिट की वैल्यू के अंदर यूज़ बिल्कुल भी नहीं करूँगा, क्यों इसको मैं ऑल टुगेदर लिंक्ड रखूँगा बिल्डिंग टर्म लोन के साथ ही और मैं अपनी asset coverage ratio two x की मेंटेन करूँगा, क्योंकि मेरी चार करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बन रही है, चार करोड़ की प्रॉपर्टी बन रही है, दो करोड़ का मैंने बिल्डिंग टर्म लोन दिया तो मैंने दो एक्स की, दो गुना की एसेट कवरेज रेशो अपनी मेंटेन की तो मैंने बोल, ये उनको गाइड किया, हालाँकि मैं इस पर थोड़ी सी कॉल ले सकता था, क्योंकि मेरे पास फोर करोड़ की वैल्यू आ रही है और अगर मैं asset coverage ratio one point five x की भी रखता, यानी कि दो करोड़ का वन पॉइंट फाइव एक्स कितना बनता है? दो करोड़ का वन फिफ्टी परसेंट, अभी देख लेते हैं, दो करोड़ का वन फिफ्टी परसेंट, ये बनता है तीन करोड़ रुपए। तो हालाँकि मैं वन पॉइंट फाइव एक्स भी रख सकता था और तीन करोड़ रुपए की वैल्यू एलोकेट कर सकता था अपने बिल्डिंग टर्म लोन के लिए और बाकी एक करोड़ को स्पेयर यूज कर सकता था। बट बाकी एक करोड़ रुपए मैं स्पेयर यूज क्यों करूँ? क्योंकि मेरे को अभी बिल्डिंग बनानी है क्लाइंट को, बिल्डिंग बनेगी, कैसे बनेगी, कितना टाइम लगेगा, छत्तीस सौ उसमें मुसीबतें आ जाती हैं। मेरे पास तो अभी खाली लैंड है दो पॉइंट सात करोड़ की, जब बिल्डिंग बनेगी, बन के कंप्लीट हो जाएगी, तब इन्वेस्टमेंट कर लेंगे ओडी लिमिट में। पर आज की डेट में क्या है, आज की डेट में तो खाली प्लॉट है दो पॉइंट सात करोड़ का। तो मैंने उनको बोला सेल्स वालों को कि भाई दो पॉइंट सात करोड़ का प्लॉट है, मेरे को नहीं पता बिल्डिंग कब बनाएगा कब नहीं, कितने टाइम में कंप्लीट होगी कितने टाइम में नहीं, कोई दो साल लग जाए तीन साल लग जाए, क्या पता बीच में चलते चलते वो छोड़ दे। तो मैं अभी इसकी ओडी की इन्वेस्टमेंट नहीं करूंगा क्योंकि मेरे पास खाली दो पॉइंट सात करोड़ की लैंड है और दो करोड़ रुपए का बिल्डिंग टर्म लोन मैं दे रहा हूँ, तो मेरे पास एसेट कवरेज रेशो अभी फिलहाल बहुत कम है। तो जब उसकी बिल्डिंग बिल्डिंग कंप्लीट हो जाएगी तो तब जाके कोई ओडी में इन्वेस्टमेंट देखेंगे। अभी तो फिलहाल ओडी लिमिट के अगेंस्ट मेरे पास खाली ये 81 लाख रुपीस की प्रॉपर्टी है और 80 लाख के लोन के लिए 81 की प्रॉपर्टी सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा कोई डाइल्यूट करने का रीजन बनता नहीं। तो फाइनली इस एंगल पे इस केस को डिसीजन किया गया, राइट। तो अब सेकंड केस की तरफ चलते हैं। ये भी एक एग्जिस्टिंग केस था, रिन्यूअल कम एनहेंसमेंट का केस। तो इसमें ब्लैंकेट्स की मैन्युफैक्चरिंग करता था क्लाइंट और उसकी एग्जिस्टिंग लिमिट 50 लाख रुपए की चल रही थी और प्रपोज वो मांग रहा था 70 लाख रुपए, यानी कि 20 लाख रुपए की एनहेंसमेंट्स की एनहेंसमेंट की वो डिमांड कर रहा था। Commercial property, self occupied commercial property SOCP, हमारे पास मॉर्गेज थी 90 लाख रुपए की वैल्यू की, सिबिल्स ओके थे, बैंकिंग ओके थी, कोई उसमें कोई चैलेंज नहीं था। तो अब क्लाइंट की टर्नओवर का क्या ट्रेंड था, 1.97 करोड़, 2.4 करोड़, 2.3 करोड़ और प्रोजेक्टेड भी थी 2.5 करोड़। तो 2.5 करोड़ की प्रोजेक्शन पे 20% अगर लगाएं तो हमारा बनता है पाँच करोड़ पचास लाख रुपए। तो 50 लाख की ही लिमिट चल रही है।
तो फिर 20 लाख रुपए और ज़्यादा कैसे दे दें? उसकी एलिजिबिलिटी के लिए तो मेरे को प्रोजेक्शन बढ़ानी पड़ेगी कम से कम। यहाँ पे मेरे को साढ़े तीन करोड़ की प्रोजेक्शन चाहिए। ठीक है, साढ़े तीन करोड़ का बीस परसेंट करूँगा तो वो सत्तर लाख बनेगा। तब जाके मैं बीस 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 लाख की इन्वेस्टमेंट दे सकता हूँ, पर यहाँ पे तो ऐसा सीन नहीं था। तो एबिडा मार्जिन उसका आप देखिए कि 7.9 percent six point nine percent six point eight percent ठीक है मोटा मोटा और पैट तो बहुत ही हेल्दी दिखाया हुआ है 2.9 percent three point five percent three point seven percent अच्छा पैट दिखाया हुआ है। कैपिटल 89 लाख 1.01 करोड़ 1.1 करोड़, बहुत अच्छी। लीवरेज सिर्फ़ 0.7x 0.7x 0.4x बस। Current ratio 1.8, 1.2, 1.6 healthy ISCR 8x 8.1 15x बहुत ही अच्छी। Debtor days 61, 52, 56 in control stock days 62, 28, 23 in control creditor days 83 यहाँ पे अप गए और बस वापस ट्रैक पे लेके आया 56 ये भी इन कंट्रोल तो फाइनेंशियल्स तो मैं बोलूँगा तो वेरी गुड है फाइनेंशियल्स बैंकिंग कंडक्ट भी अच्छा सिविल कंडक्ट भी अच्छा हमारा एग्जिस्टिंग कस्टमर है दो तीन साल से टेस्टेड कस्टमर है और सारी रूटिंग हमारे पास कर रहा है, उसमें भी कोई चैलेंज नहीं है। तो अब खाली वो बेचारा बीस लाख रुपए मांग रहा है और नब्बे लाख रुपए की प्रॉपर्टी भी दी हुई है हमें और खाली उसके ऊपर पचास लाख भी दिया हुआ है। अब कहानी सिर्फ़ और यूनिट विज़िट किया और यूनिट विज़िट भी सेटिस्फैक्टरी है। अब कहानी खाली फंस रही है कि वो बीस लाख रुपए की एलिजिबिलिटी कैसे बनाए। बीस लाख रुपए की एलिजिबिलिटी नहीं बन रही। अब एक तो तरीका था कि मैं एमपीबीएफ मेथड यूज़ कर लूँ एमपीबीएफ वन या टू क्योंकि करंट रेशियो 1.6 की है तो एमपीबीएफ यूज़ करके हमारा काम बन सकता था। पर इतने छोटे केस में 50 60 70 लाख के केस में एमपीबीएफ यूज़ करने का मेरे को मोटिव नज़र नहीं आया, क्योंकि साइकिल तो उसका कोई बहुत ज़्यादा है नहीं। तो खाली आप साइकिल नेट साइकिल आप देखो तो तेईस दिन का साइकिल है, ये और ये तो कैंसिल ही हो गए। तो ट्वेंटी थ्री डेज़ का साइकिल है तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ़ टर्नओवर के हिसाब से भी हमने उसको नब्बे दिन का साइकिल अप्रूव किया हुआ है। ठीक है तो हमने तो ऑलरेडी उसको ओवरफंड किया हुआ है उसके उसके हिसाब से। बट खैर क्योंकि एमएसएमई है, छोटी इकाई है, छोटा यूनिट है तो इनकी बुक्स में उस तरह की पिक्चर कई बार नहीं होती जितनी एक्चुअल में होती है, ठीक है तो हम मान के चलते हैं कि चलो नब्बे दिन का साइकिल तो इनका होगा ही ब्लैंकेट का काम है, वैसे भी सीजनल काम है। तो उसके बाद क्या हुआ कि हमने फिर एक्सप्लोर किया कि अब क्या करें, कि अब बीस लाख रुपए तो हम देना चाहते हैं तो अब क्या करें। तो फिर हमने लैप प्रोडक्ट में लैप प्रोडक्ट में डीएलओडी लिमिट प्रपोज की। लैप प्रोडक्ट में डीएलओडी लिमिट प्रपोज की, क्योंकि इसकी प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी थी, प्रॉफिट्स अच्छे थे, तो इसकी 20 लाख रुपए की एडिशनल डीएलओडी 10 साल के लिए एलिजिबिलिटी बड़े आराम से बन गई।
एलिजिबिलिटी बड़े आराम से बन गई इसकी, ठीक है। हमने प्रॉपर्टी वैल्यू को कैसे यूज किया, नब्बे लाख रुपए की हमारे पास प्रॉपर्टी वैल्यू थी, पचास लाख की हमारे पास लिमिट थी, तो हमने पचास लाख की लिमिट के अगेंस्ट पचास लाख रुपए की प्रॉपर्टी वैल्यू स्पेयर कर ली, साइड पे रख ली। तो हमारे पास कितनी प्रॉपर्टी वैल्यू बच गई, चालीस लाख रुपए की प्रॉपर्टी वैल्यू बच गई। और चालीस लाख की प्रॉपर्टी वैल्यू हमने दे दी लैप वालों को, यानी लैप प्रोडक्ट के लिए। तो लैप प्रोडक्ट में हमने चालीस लाख की प्रॉपर्टी वैल्यू पे कितना डीएलओडी दिया, बीस लाख का। तो यानी कि कितना परसेंट, कितना एलटीवी परसेंटेज लिया हमने, सिर्फ पचास परसेंट का, यानी चालीस लाख की प्रॉपर्टी वैल्यू पे बीस लाख रुपए डीएलओडी दिया, तो पचास परसेंट एलटीवी लिया। और यहाँ पे जो हमारा प्रॉफिट है, प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी थी, तो हमारा जो फॉयर था वो भी खाली सिर्फ पचपन परसेंट ही बना, फॉयर भी पचपन परसेंट बना और एलटीवी सिर्फ पचास परसेंट बनी। तो एलटीवी प्लस फॉयर जो था वो एक सौ पाँच परसेंट का कॉम्बिनेशन बना। तो इस एंगल से हमारा उस प्रोग्राम पे वो बिल्कुल एंगल पे फिट हो गया, जो कि इनकम बेस्ड प्रोग्राम है ये वाला, जिसमें सिर्फ ऑब्लिगेशंस, मंथली ऑब्लिगेशन सर्व करने की एबिलिटी होनी चाहिए क्लाइंट की। तो उस प्रोडक्ट में हमने उसको फिट करके बीस लाख रुपए दे दिया। तो देखिए, ये समझने वाली बात होती है कि अगर आपको केस ओवरऑल ठीक लग रहा है कि आप, मतलब वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप चौक मत होइए कि क्या पता आपके पास भी सिमिलर सिनेरियोज का कोई केस आ रहा हो, सिमिलर चीजों का कोई केस आ रहा हो, तो आपको अपना डिसीजन कैसे बनाना है, आपको क्लाइंट से क्या बात करनी है, आपको सेल्स के साथ क्या एंगेज करना है, तो क्या आपको अपनी दलीलें देनी है, तो ये सब समझने का मोटिव है इन वीडियोस का, ताकि आपको प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग हो सके कि प्रैक्टिकल काम कैसे होता है। आई होप आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में मिलूंगा आपको। Thank you very much.